Hello everyone, good morning. So चलिए देखते हैं आज के अपने ये रीडिंग, देखते हैं कि आपके जो पार्टनर हैं आज सुबह सुबह आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। ठीक है, रीडिंग का टॉपिक यही है। ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव रीडिंग है, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको। और रीडिंग जिनके साथ भी resonate करती है आप लोग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को लाइक ज़रूर करना और पूरा फोकस हम रीडिंग के ऊपर करने वाले हैं। ठीक है, तो जो लोग मुझसे पर्सनल tarot card reading, कुंडली रीडिंग लेना चाहते हैं, ठीक है, वो लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप जो भी मेरे व्यूअर्स गोमती चक्रा ट्री लेना चाहते हैं या फिर आप लोग पिरामिड लेना चाहते हैं या सेवन चक्रा ट्री लेना चाहते हैं, जो कि स्पेशली दिवाली पे आप लोगों के लिए परफेक्ट रहेगा, दिवाली के दिन भी मिल जाए आपको तो वो भी बहुत अच्छा रहेगा। ठीक है, तो जो लोग लेना चाहते हैं कांटेक्ट कीजिए। आपको जो है आपके एड्रेस पे, दिए गए एड्रेस पे हम कोशिश करेंगे कि दिवाली तक आपको मिल जाए। ठीक है, चलिए देखते हैं कि आपके जो कार्ड्स हैं वो क्या बता रहे हैं। गाइड करें angels, universe and sisters. Okay okay, love messages, इनके पार्टनर का लव मैसेजेस। ठीक है, okay, bottom of the deck देख रहे हैं हम लोग। Bottom of the deck, I am a player. So आपके पार्टनर जो है ना काफ़ी लोगों का दिल तोड़ चुके होंगे और काफ़ी फ्लर्टी नेचर के होंगे ये पर्सन। काफ़ी ज़्यादा फ्लर्ट करना इनको पसंद होगा। आपके पार्टनर काफ़ी ज़्यादा एक होता है ना कि फ्लर्ट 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 है ना, अपने अपने हिसाब से जो है ना आपके पार्टनर उन सारी चीज़ों को देखते हैं, उन सारी चीज़ों को करते हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं काफ़ी ज़्यादा है ना चीज़ों को देख रहे हैं, चीज़ों को फील कर रहे हैं। और एक होता है ना कि जैसे कि ये पर्सन कहना चाह रहे हैं आपके कि ये पर्सन प्लेयर हैं। ठीक है, ये पर्सन प्लेयर हैं, यानी कि आपके पार्टनर दिल, इमोशंस, फीलिंग्स के साथ खेलते हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि पर्सन आपके साथ ही नहीं, इनकी और भी बहुत सारी पुराने जो है रिश्ते हो सकते हैं इनके साथ जो कि आपको पता होंगे या अभी आपको दिख रहा होगा, अभी आपके पार्टनर जो है जिस हालात में होंगे, जिस एनर्जी में होंगे, आपको पता होगा कि यस ये जो पर्सन है ना इनका रिश्ता किसी न किसी के साथ है या किसी न किसी के साथ रिश्ता इनका चल रहा है, ठीक है। किसी न किसी से ये पर्सन बात कर रहे हैं आपको छोड़ करके, ठीक है। तो आपको लगता है कि ये पर्सन जो है ना आपको धोखा दे रहे हैं, आपको तकलीफ़ दे रहे हैं, आपके साथ जो है झूठ मूठ का ये पर्सन इंगेज होते हैं, आपके साथ रिलेशनशिप रखना नहीं है इनको, बस थोड़ा सा टाइम पास करने के लिए ये पर्सन चले आते हैं आपकी लाइफ में, ठीक है। तो ये एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। आपको ये पर्सन जाने नहीं देना चाहते हैं, ये पर्सन बिल्कुल भी जाने नहीं देना चाहते हैं आपको, और ये एनर्जी मुझे दिख रही है क्लियरली। और ये पर्सन जो है ना, देखो ये पर्सन जो है बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं आपसे। यहाँ पे मैं ये भी देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर आपको मैनिफेस्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा एक होता नहीं जैसे कि अपनी दुआओं में आपको मांगना है ना, सो वो एनर्जी भी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है कि आपके पार्टनर अपनी दुआओं में भी जो है ना आपको मांगते हुए क्लियरली दिखाई दे रहे हैं मुझे, ठीक है। और यहाँ पे मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर आपको लेकर अपनी फीलिंग्स को लेकर, अपने इमोशंस को लेकर के काफ़ी कुछ चीज़ें मैनेज भी करते हैं, ठीक। ये पर्सन कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि आपके साथ जो इनका रिलेशन है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सा रिलेशन है। यहाँ पे ये इनकी एनर्जी मुझे नज़र आ रही है कि आपके पार्टनर कहते हुए दिखाई दे रहे हैं, करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे जहाँ तक दिख रहा है ना कि आपके पार्टनर आपको कहना चाहते हैं कि ये पर्सन कई बार इन्होंने सोचा कि ये पर्सन मूव ऑन कर जाए, फाइनल डिसीज़न पे पहुँच जाए, फाइनली ये पर्सन आपके आपके अनुरूप ना चल करके अपने अनुसार से ही पर्सन चले और अपने आप को आपके साथ जो है ना मैनेज करने की कोशिश करे, या आपके साथ जो एक होता है ना कि इक्वल गिव एंड टेक करने की कोशिश करे। बट ये पर्सन थोड़ा सा थोड़ा सा ये जो पर्सन है वो मैनेज करते हुए दिखाई दे रहे हैं मुझे। आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है जो कि बहुत ही प्यारी है। देखो प्यार मोहब्बत तो है इस पर्सन की एनर्जी के अनुसार से, ठीक है। ये पर्सन प्यार करते हैं, ये पर्सन की फीलिंग्स हैं, इस पर्सन के इमोशंस हैं, बट मैं देख पा रही हूँ कि ये पर्सन जो है ना, ये जो पर्सन है ना, ये भी कहना चाहते हैं कि देखो मैं तुम्हारी लाइफ में वापस नहीं आऊँगा, ठीक है, मैं नहीं आ रहा हूँ तुम्हारे लाइफ में वापस, ठीक। तुम तुम जैसी भी हो, जो भी हो, जैसा भी चल रहा है तुम्हारी लाइफ में चल रहा है, तुम्हारी लाइफ चल रही है, कट रही है, वो तुम्हारा प्रॉब्लम है, बट मैं तुम्हारे साथ लाइफ में नहीं आ रही हूँ, मैं तुम्हारे साथ लाइफ में तुम्हारे साथ मैनेज नहीं कर पाऊँगी, तुम्हारे साथ रिलेशनशिप को एक्सेप्ट करना या तुम्हारे साथ लाइफ को जीना वो नहीं हो पाएगा मेरे से, ठीक है। तो ये पर्सन की एनर्जी मुझे ये भी दिखा रही है, ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में है, काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम में मुझे दिखाई दे रहे हैं और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि आपके पार्टनर को ऐसा फील हो रहा है कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा, है ना, ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा जो है झुक गए हैं या इन्होंने इन्होंने बहुत कुछ कर दिया है और फाइनली अब इनको कुछ नहीं करना है, ठीक है। ये जो है ये जो है पर्सन कहना चाहते हैं कि सोने से पहले तुम तुम मेरी आखिरी सोच होती हो, तुम मेरा आखिरी वक्त होती हो, तुम मेरा आखिरी जो है सांस होती हो। या कहें तो एक होता ना कि जैसे कि प्यार मोहब्बत है, इकरार है और बहुत ज़्यादा इमोशंस भरे पड़े हैं, तो वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है आपके और आपके पार्टनर के बीच में। ऐसा दिख रहा है कि प्यार, इमोशंस, फीलिंग्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग सी हैं और काफ़ी स्ट्रॉन्ग सी फीलिंग्स होने के कारण से मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर जो है ना आपके साथ मैनेज करना चाहते हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये जो पर्सन है आ, कहते हैं कि तुम मेरा आखिरी थॉट हो, तुम मेरी आखिरी सोच हो। और एक होता ना जैसे कि बेड पे जाने के बाद से हमें ख्याल आने लगता है, तो वो ख्याल जो है ना आप होते हो, ये पर्सन कहना चाहते हैं। और आप बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो, खूबसूरती की मूरत हो आप, ठीक है। आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि यस, आप बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो, बहुत बहुत बहुत। और जब भी ये पर्सन देखते हैं आपको तो इनके दिल में कोई ना कोई ख्याल, कोई ना कोई एक होता है ना जैसे कि आ, कोई ना कोई ख्याल आता ही आता है। और इनको ऐसा लगता है जैसे कि आ, मतलब आपके साथ इनको एक पॉजिटिव सी वाइब्स, पॉजिटिव सा इमोशंस, पॉजिटिव सी फीलिंग्स मुझे आती हुई दिखाई दे रही है, ठीक है। मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर जो है आपको अपने दिल की बातें, हज़ार बातें भी अगर कहे तो वो भी कम होगा, ठीक है। मतलब आपकी तारीफ़ में <clears throat> ऐसी एनर्जी मुझे दिख रही है। <clears throat> यहाँ पे जो है ना मुझे दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर है आपसे कुछ सवाल जवाब कह करना भी चाहते हैं और आपके कुछ सवालों के जवाब भी देना चाहते हैं। मैं जहाँ तक देख पा रही हूँ कि आपके पार्टनर को आपके अंदर आप में इंटरेस्ट है, ठीक है। सबसे ज़्यादा अच्छी बात है ये कि आ, आ, उनको आप में इंटरेस्ट है और आपके पार्टनर को एक होता होता है ना जैसे कि सवाल ये पूछना है कि यार तुमने मेरा दिल क्यों तोड़ा, ठीक है, तुमने मेरा दिल क्यों तोड़ा, तुम्हें नहीं तोड़ना चाहिए था, तुम तुम आ, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ बोल देती है ना, तो आ, मैं तुमसे अपने दिल की फीलिंग्स या दिल के इमोशन जो भी हैं है ना तुमसे साझा करता या तुमसे बताता कि क्या है क्या नहीं है, बट तुमने तो मेरा जो है आ, मेरा जो है मान सम्मान या आ, एक होता ना जैसे कि तकलीफ़ नहीं समझा और मेरी तकलीफ़ को समझ करके है ना, मेरी तकलीफ़ को ना समझ करके तुमने और ज़्यादा मेरा दिल तोड़ दिया है। तो कहीं ना कहीं आप आ, आपके जो पर्सन हैं आपके साथ रिलेशनशिप को आगे बढ़ना बढ़ाना चाहते हैं, बट यहाँ पे मुझे लगता है कि आप मना कर रहे हो अब कि नहीं, आप जो है ना मेरी लाइफ में नहीं आओ, मैं तुम्हारे में कोई इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है। सो वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है आपके कार्ड्स में, ठीक। सो यहाँ पे ये है आपकी रीडिंग, आज की रीडिंग। I hope reading आपके साथ resonate की होगी। resonate की है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं फिर अगली रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye. Hello everyone, so आज हम जानने वाले हैं आपके सामने रखा ये गोमती चक्र ट्री, इसके बारे में, इसके क्या बेनिफिट्स हैं, क्या है ऐसा जो कि गोमती चक्र में है और इसे क्यों रखना चाहिए अपने घर में या अपने ऑफिस टेबल पे, ठीक। आप इसे डेकोरेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये अपना बेनिफिट देता रहेगा ऐसे भी। तो क्या बेनिफिट्स है इसके, ये मैं आपको आज बताने जा रही हूँ। सो, सबसे पहले तो गोमती चक्र, शास्त्रों में गोमती चक्र का बहुत महत्व है, आपको पता है। भगवान श्री कृष्ण के सुदर्शन चक्र का सूक्ष्म रूप स्वरूप माना गया है ये, ठीक। क्योंकि इस पे जो है यहाँ पे गोल गोल ये देख रहे हो आप लोग, I think कैमरे में नहीं दिख रहा है, बट अगर आप नॉर्मल गोमती चक्र देख रहे हो यहाँ पे दिख रहा है, है ना। ये क्या बना हुआ है, गोल गोल, है ना। तो यह पवित्र नदी गोमती नदी में प्राकृतिक रूप से पाया जाता है ये गोमती चक्र। और मान्यता ये है कि गोमती चक्र जो भी अपने घर में रखते हैं, जो जितने भी लोग रखते हैं, उनके घर सुख समृद्धि और माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। यानी कि माँ लक्ष्मी आपके घर पधारती हैं। और अभी आ रहा है दीपावली, है ना, तो दीपावली पे स्पेशली आप लोग इसे अपने घर में स्थापित करें और इसकी पूजा करें, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट प्राप्त होगा इससे। ये जो गोमती चक्र ट्री है, इसको आप अपने पूजा स्थल में रख सकते हैं ताकि आप इसकी पूजा अच्छे तरीके से कर पाएँ। और देखो, गोमती चक्र ट्री का मतलब सिर्फ पूजा करने के लिए नहीं होता, सिर्फ सिर्फ सुख समृद्धि को आकर्षित करना नहीं होता, ये आपके रोगों से भी रक्षा करता है। यानी कि अगर आपको कोई बीमारी है या आपके घर में बहुत लोग बीमार पड़ते रहते हैं, है ना, तो उसमें भी ये हेल्प करता है आपके लिए ये गोमती चक्र ट्री, ठीक। और आप अगर बिजनेस करते हो, कोई भी बिजनेस है आपका, किसी भी प्रकार का बिजनेस है, तो आप इस गोमती चक्र ट्री को उस स्थान पे रख सकते हैं जहाँ पे आपका काउंटर है, यानी कि बिजनेस काउंटर, है ना। आप इसे जो है बेहतरीन शिक्षा के लिए यूज़ कर सकते हैं। यानी कि अगर आपका बच्चा पढ़ता नहीं है, उसका ध्यान नहीं रहता है, उसको याद नहीं रहता है, उसको पढ़ी हुई चीज़ें भूल जाता है बार बार, तो आप इस गोमती चक्र ट्री का यूज़ कीजिए, उसके टेबल पे रख दीजिए, देखिए कमाल क्या होता है। <laughs> इसके बहुत बहुत ज़्यादा जो है फ़ायदे हैं। और अगर आप हस्बैंड वाइफ के जीवन में भी काफ़ी ज़्यादा कलेश रहता है, काफ़ी ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते रहते हैं, तो आप इसको, इस गोमती चक्र ट्री को भी रख सकते हैं अपने रूम में, अपने बेडरूम में, जिससे आप लोगों की हेल्प होगी, ठीक है। और गोमती चक्र ट्री रखने का मतलब यही है कि आपकी लाइफ में सुख समृद्धि तो आएगी ही आएगी, उससे कहीं कोई जाने वाला नहीं है। जो गोमती चक्र के बेनिफिट है ना, ये आपको बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलते हैं। इस गोमती चक्र ट्री को आप लोग देखते होंगे कि मैंने हमेशा इसको टेबल पे रखा है, सामने रखती हूँ, ताकि लाइफ में जितनी भी मुश्किलें हैं, जो लोग बुरी नज़र से देखते हैं उनकी नज़र जो है, नज़र दोष ख़त्म हो और मेरे जो काम है उस पर किसी का इफ़ेक्ट ना पड़े, ठीक है। तो इसके लिए मैं अपना ये गोमती चक्र मैं अपने टेबल पे रखती हूँ। वैसे ही आप अपने घर में रख सकते हैं सुख समृद्धि को प्राप्त करने के लिए। ये बहुत ही प्यारा पीस है, अगर आप लेना चाहते हैं ज़रूर लीजिए, ठीक। और इसको बुकिंग करने के लिए आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। सो बहुत ही जो है अच्छा पीस है ये, और ये आपके घर के वास्तु दोष को ठीक करता है। सबसे अच्छी बात है कि घर के वास्तु दोष को ठीक करता है ये, आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी को सही करता है, आपको निर्णय लेने की क्षमता मजबूत करता है। इसके क्या-क्या बेनिफिट्स मैं आपको बताऊं, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, बहुत ही अबंडेंस प्रॉस्पेरिटी को लेकर के ये आता है। ये गोमती चक्र काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अगर आप इसे रखते हैं, आप इसकी बहुत अच्छे से देखभाल कीजिए, आप इसकी पूजा कीजिए, देखिए आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगा। ये छोटा सा एक गोमती चक्र जो कि बहुत ही कम कीमत का है, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देगा। तो आप इसको कांटेक्ट कर सकते हैं दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे लेने के लिए। और मिलते हैं फिर अगले किसी वीडियो में इसी तरीके के कुछ खास जानकारी के साथ। Bye bye.